So hey guys what's up this is Himanshu and welcome back to what about channel. So it's basically मैंने पिछला वीडियो बनाया था जहाँ पे मैंने आपको Redux और Redux toolkit from basic सब कुछ बताया था। वो ऑलमोस्ट uh, एक घंटे का वीडियो था जहाँ मैंने आपको सारा स्क्रैच से एकदम बिगिनर लेवल से आपको Redux समझाया था। और मैंने कहा था कि Redux को और अच्छे समझने के लिए मैं एक लाइव प्रोडक्ट लाऊंगा जहाँ पे आप एक्चुअली देखोगे कि Redux का प्रैक्टिकली यूज़ कहाँ पे हो रहा है। सो बेसिकली वो वीडियो यही है। सो इस वीडियो में मैं बेसिकली एक Shopping Cart पेज और एक कार्ट पेज मैं आपको बनाने वाला हूँ इस वीडियो में with using Redux toolkit and React, जहाँ पे हम बेसिकली बनाएंगे पहले आपका एक प्रोडक्ट वाला पेज होगा जहाँ आपका सारा आइटम्स रहेगा एंड जैसे वहाँ यूज़र ऐड टू कार्ट करेगा आपका नैव बार में डेटा इंक्रीज़ होगा, यानी जो हमारा कार्ट वाला बटन रहेगा वो इंक्रीज़ होगा। एंड then हम लोग फिर जाएंगे कार्ट पेज में, वहाँ पे आप बेसिकली अपने प्राइस को इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट भी कर सकते हो और पूरे डेटा को रिमूव कर सकते हो एंड साथ ही साथ टोटल अमाउंट, टोटल क्वान्टिटी सब कुछ इंक्रीज़ होगा। एंड बेसिकली सारा कुछ हम लोग देखने वाले हैं with the help of Redux toolkit, ठीक है, कि हम लोग ग्लोबली कैसे डेटा को होल्ड करते हैं और कैसे हम लोग उसको हर एक पेजेस में यूज़ कर सकते हैं काफ़ी ईजिली। तो बेसिकली अगर आप ये वीडियो अच्छे समझ जाओगे तो आपको Redux में एक अच्छा खासा कॉन्फिडेंस आ जाएगा एंड ऑफकोर्स आप इसको अपने प्रोडक्ट में ऐड भी कर सकते हो। एंड गाइस मैंने ट्राई किया कि मैं आपको एकदम ईजी लेवल में समझाऊँ ताकि कोई भी बिगिनर भी इसको अच्छे से समझ सके, ठीक है। एंड एक और चीज़ गाइस, ऐसा वीडियोस बनाने में मुझे काफ़ी एफर्ट लगता है, तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो सही लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और वीडियो को लाइक भी कर दें। So that said, let's get started. और गाइस, सो हम आ चुके अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और आप देख पा रहे हो मैंने एक सिंपल सा भी React एप्लीकेशन को इनिशियलाइज़ किया है और सिंपल मैंने जो ऐप डॉट जे एस है उसके अंदर एक हेलो नाम का you know text pass किया है। और अगर अभी हम देखें अपने यू आर एल पे क्या आ रहा है तो अब देखो सिंपल एक हेलो आ रहा है, ठीक है। तो हमारा मेन काम है हमें एक Shopping Cart बनाना है और एक कार्ट पेज बनाना है, बट उससे पहले हमें चाहिए डेटा, शॉपिंग का डेटा। तो उसके लिए आपके पास काफ़ी सारा ऑप्शन है। आप चाहो तो आप गूगल पर जाके you know fake API या फिर फेक जेसन एपीआई आप उठा सकते हो फॉर Shopping Cart. बट मैं to make this tutorial easy I am gonna use you know static data. So मेरे पास ऑलरेडी शॉपिंग का डेटा है, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी करता हूँ एंड मैं यहाँ पे आता हूँ इस सोर्स के अंदर और मैं यहाँ पे बनाता हूँ एक नया file. Okay, let's keep it product data dot J S, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। सो बेसिकली यहाँ पे मैंने पांच आइटम रखे हुए हैं, बेसिकली मोबाइल फ़ोन्स है और सबका आपके पास आईडी है, नेम है, प्राइस है, इमेज है और क्वांटिटी है, ठीक है। And now we'll see how we can build our shopping cart page. Okay, so मैं चाहता हूँ कि मैं इस वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा टाइम वेस्ट करूँ, इसलिए मैं यूज़ करने वाला हूँ एक of course you know framework. So मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ M D N bootstrap. Okay, bootstrap नहीं, M D N bootstrap. So इसमें भी काफ़ी सारा Shopping Cart का you know template दिया हुआ है, तो हम उसी का कोई पिक करेंगे। तो अब देखो यहाँ पे काफ़ी सारा दिया हुआ है, ठीक है। So we can pick any of them. Okay, but ये तो हो गया आपका Shopping Cart का। हमें चाहिए एक्चुअली में पहले प्रोडक्ट का पेज, ओके, जहाँ पे हमारा सारा आइटम रहेगा। उससे पहले हमें एम डी एन को अपने साइट में इंपोर्ट करना पड़ेगा। सो लेट्स इसको React में कैसे इंपोर्ट करते हैं। ओके, सो यहाँ पे लिखा हुआ है M B D React.
एंड यहाँ पे हम आते हैं एंड यहाँ पे लिखा हुआ है, सो बेसिकली आपको यहाँ पे आना है और यहाँ पे ये एन पी एम आई करके आपको इसका पहले किट को इंस्टॉल करना है एंड then आपको फॉन्ट ऑसम का भी किट इंस्टॉल करना है। This is optional but ये आपको करना ही है। So let's copy it and let's go back here, okay, and let's go to a new one and यहाँ पे हम पेस्ट करते हैं, ठीक है। एंड साथ ही साथ हम उस फॉन्ट को भी इंस्टॉल कर ही देते हैं, क्यों टाइम वेस्ट करना। Let's copy it and let's paste it, okay, और let's install this now. So अगर मैं अपने पैकेज और जेसन में चेक करूँ तो अब देखो यहाँ पे हमारा ये एम बी डी भी आ गया और ये फॉन्ट ऑसम भी आ गया। अब क्या करना है आगे, आगे बोल रहा है कि इंडेक्स और जेएस में आपको ये दोनों को you know copy और पेस्ट कर देना है। So let's go here and let's go to our index dot J S here, not index dot C S S I mean, कहाँ करना है यार, इंडेक्स डॉट जे एस में बोल रहे हैं इंपोर्ट करने को, ठीक है। तो यहाँ पे आके बेसिकली हर फ्रेमवर्क का अपना अपना वे होता है, तो वही मैं फॉलो कर रहा हूँ। एंड लास्ट में एक और चीज़ है, ये बोल रहा है कि आप लिंक में डाल दो टू यूज़ रोबोटो, ओके ठीक है, ये तो बेसिकली आपको you know अपना फॉन्ट यूज़ करने बोल रहा है, that is fine. So I think अब सही हो चुका है। एंड अगर अब हम देखें अपना साइट जाके, यहाँ पे कुछ एरर आ रहा है, okay will see it, let's go to our site now. And now देखो यहाँ पे इसका फॉन्ट चेंज हो गया, it means हमारा इंपोर्ट हो चुका है, ठीक है। एंड अब हम हमारा सबसे पहला काम जो है वो ये है कि हमें चाहिए एक नैव बार ऊपर पे। सो टाइम को ज़्यादा वेस्ट नहीं करते हैं और नैव बार लिखते हैं। और काफ़ी सारा यहाँ पे नैव बार है, मैं एक सिंपल सा नैव बार यहाँ पे पिक करने वाला हूँ। ओके, सो मैं पिक करता हूँ ये वाला, क्योंकि एक मुझे यहाँ पे आइकॉन चाहिए और एक मुझे यहाँ पे आ, बटन चाहिए। So let's see, show code, okay copy किया मैंने, यहाँ पे आया और यहाँ पे मैं पहले एक बनाता हूँ कंपोनेंट्स नाम का फोल्डर, ओके, और इसके अंदर हम बनाते हैं new file nav bar dot J S, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं, ठीक है, और सेव करता हूँ। And let's go to our app dot J S और यहाँ पे देखने के लिए nav bar, okay, and let's import it. So import नहीं हो रहा है, so will import it from here. And now let's do save all. तो यहाँ पे एक एरर दिखा रहा है, M B D input group is not defined. Okay, so यहाँ पे आते हैं, क्या बोल रहा है, M B D input group is not defined. So इसको ऐसे करते हैं और इसको इंपोर्ट कर लेते हैं ऊपर। अब इंपोर्ट हो गया है, okay. And now let's see on the screen. So yeah अब देखो हमारे यहाँ पे नेव बार आ गया है, ठीक है। तो लेकिन यहाँ मुझे दो आइटम चाहिए, एक चाहिए मुझे ऑल प्रोडक्ट और एक चाहिए मुझे यहाँ पे button. So let's do that. यहाँ पे आते हैं, let's go to our nav bar here, ठीक है। हमारा ये इनपुट जो फील्ड है, ओके, ये मुझे नहीं चाहिए बेसिकली। ओके, सो मैं बेसिकली प्लान कर रहा हूँ कि मैं यहाँ पे तीन आइटम रखूँगा ऑन the screen यहाँ पे, ठीक है। तो उसके लिए मुझे चाहिए flex box, so let's make it.
अब यहाँ लिखते हैं कैसे पहले वो देखते हैं। सो बेसिकली मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि हम लोग अगर कोई भी एक नया फ्रेमवर्क यूज़ करते हैं एकदम रॉ, ओके, मुझे भी इसका आइडिया नहीं है तो भी इसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं वो आप यहाँ पे सीखो, ठीक है। सो मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे फ्लेक्स बॉक्स और मैं यहाँ लिखा बेसिकली फ्लेक्स बॉक्स एंड इसका अपना सेक्शन यहाँ पे ओपन हो गया है। And basically I am just trying to understand कि हम कैसे लिखते हैं। सो, कुछ है नहीं, सिंपल ही है। आपको यूज़ करना है बेसिकली फर्स्ट डी फ्लेक्स, ठीक है। तो मैं डी फ्लेक्स क्लास पहले वहाँ डाल देता हूँ, ठीक है। इसके बाद मुझे चाहिए आ, वो स्पेस बिटवीन वाला, तो वो कैसे होगा? So let's go here and let's see. Okay, justify content के अंदर होगा, हाँ, तो जस्टिफाई कंटेंट बिटवीन ये मिल गया मुझे, ये डाल दिया। और थर्ड होना चाहिए आपका वो अलाइन आइटम वाला, तो ये भी आपका यहाँ पे है, ये मुझे चाहिए सेंटर में, कॉपी किया डाल दिया, ठीक है। और इसका मैं यहाँ पे डिफ को बंद कर देता हूँ, हाँ here, ऑलराइट। एंड अब क्या है, अब मुझे चाहिए बेसिकली यहाँ पे एक चाहिए text, so that text can be simple as span, okay. यहाँ चाहिए मुझे ऑल प्रोडक्ट और इसके नीचे मुझे एक बटन। अब इसका बटन कैसे लिखते हैं एक बार वो भी देख लेते हैं, अच्छा वाला बटन उठाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आते हैं एंड कोई भी पिक कर सकते हो, let's pick this dark one. So मैं यहाँ पे आता हूँ, ये एम बी डी कलर लाइट लिखा हुआ है, so let's okay I pick this one, ठीक है। एंड मुझे यहाँ पे पेस्ट करता हूँ इसे, एंड यहाँ पे होना चाहिए हमारा cart, okay. And now let's see कि हमारा ये कैसा दिख रहा है, ओके। तो ये हमारा स्पेस बिटवीन यहाँ पे काम नहीं किया, सो लेट्स सी क्या दिक्कत हो गया। Justify content between, okay guys. तो अब देखो यहाँ पे, तो ये जो हमारा कंटेनर है, ओके, ये ऑलरेडी आपका फ्लेक्स है, ठीक है। और यहाँ पे जो भी मैंने प्रॉपर्टीज एक्चुअली इस इसमें लगाए थे वो इसमें ऑलरेडी है, देखो। So what I will do is that I just remove this, जो मैंने इतना मेहनत से बनाया इस डिफ को, इसको रिमूव करते हैं और सेव करते हैं। अब देखो ऑटोमेटिकली ये एडजस्ट हो गया, ठीक है, तीनों कुछ आ गया। सो ये हमारा ठीक है। और मैं क्या करता हूँ ना, मैं यहाँ पे ना कार्ट में अभी डालता हूँ ज़ीरो, ताकि मुझे याद रहे कि मुझे यहाँ पे डायनामिकली डेटा भी दिखाना है later. Again guys I know मैं थोड़ा फास्ट हूँ, बट हमारा मेन फोकस यहाँ पे सीएसएस नहीं है, हमारा मेन फोकस यहाँ पे react redux toolkit को समझना कि हम कैसे इंप्लीमेंट उसको कर सकते हैं, okay. So just wait for that, पहले मैं थोड़ा सेटअप कर लूँ एंड then मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा कि हम कैसे Redux Toolkit यूज़ करते हैं, ओके। ओके, सो यहाँ पे आते हैं कंपोनेंट्स में और यहाँ एक बनाते हैं नया you know file product product cart dot J S, okay. And यहाँ बेसिकली मैंने लिखा हुआ है प्रोडक्ट और मैंने देख रहा हूँ कि क्या मैं उठाऊँ। सो बेसिकली मुझे ये सही लग रहा है, ये वाला टेम्पलेट, तो इसको मैं कॉपी करता हूँ यहाँ पे और यहाँ मैं पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और ये पूरा प्रोडक्ट को मैं एक डिव से रैप करता हूँ सो that इसका मेन you know control मेरे पास रहे।
और यहाँ मैं लिखता हूँ class, let's make it M two, and now let's go ahead and see. Okay, ये मुझे दिखेगा नहीं अभी, ये मुझे nav बार के नीचे लिखना पड़ेगा। So let's go to app dot J S और यहाँ मैं आता हूँ, यहाँ लिखता हूँ product, product card imported, and now let's go here and see कि हमारा आ रहा है नहीं। ओके, सो आ तो रहा है, ठीक है, बट ये काफ़ी बड़ा आ रहा है, इसको फिक्स हम लोग जल्दी करेंगे। सो, अब मेरा काम क्या है कि आ, मुझे बेसिकली एक लूप रन करना है इसमें, जहाँ पे मैं सारा डेटा अपना दिखा सकूँ। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, मैं पहले यहाँ पे आता हूँ, पहले देखते हैं इसका you know रो कंटेनर कैसे होता है। So let's see that grid system of course. Okay, so मैं इसको कॉपी करता हूँ and let's put it here, ठीक है। और अब डालता हूँ मैं, ठीक है, और ये कॉलम मेरा यहाँ पे एंड होगा और तीनों को इंपोर्ट भी करना पड़ेगा ऑब्वियसली। और अब देखते हैं, तो अब देखो अब हमारे यहाँ पे आ गया, ठीक है। कुछ नहीं किया मैंने, मैंने बस इसको रो कॉलम में डिवाइड कर दिया है और साइज़ फोर यानी आपका यहाँ पे तीन आइटम आ सकता है। ओके, सो मेरे पास अभी दो ऑप्शन है, चाहे तो मैं जो भी मेरा सारा यहाँ पे डेटा मैंने रखा है इसको मैं सीधे इसमें इंपोर्ट कर लूँ and then I can loop it through. Okay, but इससे मेरा फ़ायदा नहीं है। सिंस मैं यहाँ पे Redux इंप्लीमेंट कर रहा हूँ तो मैं चाहता हूँ कि वह जो भी डेटा है ये सारा ग्लोबली मौजूद रहे। उसके लिए मुझे you know store के अंदर सारा डेटा को डालना पड़ेगा। सो अब हम यहाँ पे इम्प्लीमेंट करने वाले हैं अपना Redux Toolkit. सो उसके लिए क्या करना है, I hope आप लोगों को बेसिक्स पता है, अगर नहीं पता तो मैंने उसके लिए एक वीडियो बनाया पूरा पचास मिनट का, जाके देखो फिर इस वीडियो में आना। यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ एक लाइन जो कि रहेगा react redux, redux toolkit और react router DOM for routing, ये तीन चीज़ मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ। ऑलराइट, सो सारा कुछ इंस्टॉल हो गया है। अब हमारा क्या काम है, हमारा काम है हमें एक स्टोर बनाना है। एंड मैं अपने आर्टिकल में अगर आऊँ तो मैंने प्रॉपर स्टेप बताया आपको कि आप कैसे कैसे करोगे, ठीक है। सो मुझे बेसिकली एस आर सी के अंदर एक बनाना है folder with the name of app और इसके अंदर मुझे बनाना है एक नया स्टोर, ठीक है। और, और इस और इसमें क्या आ जाएगा मुझे भी याद नहीं रहता है, मैं इसको कॉपी करने वाला हूँ यहाँ से। नॉर्मली मैं सारा कोड आपको दे दूँगा, सो उसके लिए आपको लोड नहीं लेना है। सो यहाँ पे इसके लिए कुछ ऐसा स्ट्रक्चर रहता है इसका। मैं अब यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करूँगा कि ये क्या होता है ये क्या होता है, ये सब मैंने बता रखा है अपने एक और वीडियो में, पिछला वीडियो में, तो आप जाके ज़रूर देख लेना वो चीज़, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट काम है कि हमें स्टोर को ग्लोबली प्रोवाइड करना है, तो उसके लिए हमें जाना है इंडेक्स डॉट जे एस में, ठीक है। और यहाँ पे मुझे चाहिए दो चीज़, क्या क्या, ये दो चीज़ मैं सीधे ऐसे कॉपी कर रहा हूँ पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। एंड अब मैं इसको रैप करूँगा यहाँ पे प्रोवाइडर से। और अगर इतना करने के बाद ही मैं अपने एप्लीकेशन में आऊँ तो अब देखो यहाँ पे मेरा जो Redux वाला डेव टूल है वहाँ पे हरा लाइट आ गया और इनिट आ गया, मतलब हमारा Redux इनिशिएट हो चुका है यहाँ पे। ओके, एंड now हमारा काम है कि हमें चाहिए एक स्लाइस। सो स्लाइस के लिए हम क्या कहते हैं, हम बनाते थे एक फोल्डर। फोल्डर का नाम क्या होता मैं भी भूल जाता हूँ यार। ओके, फीचर्स और counter. So features I mean, so basically S R C के अंदर आपको बनाना है folder with the name of features, ठीक है। और यहाँ पे हम एक बनाएंगे स्लाइस। सो स्लाइस का नाम रहेगा let's keep it cart slice dot J S. Okay, और स्लाइस का जो बेसिक स्ट्रक्चर था वो क्या था, वो ऐसे था कि हमें पहले एक क्रिएट स्लाइस नामक you know function को इंपोर्ट करना था, एंड then initial state को हम बनाएंगे आगे, don't worry, इसको भी ऐसा रहने दो, एंड then या एक्सपोर्ट कॉन्स्ट। ओके, इसको लिखते हैं। आप लोगों को भी लग रहा होगा कि सिर्फ कॉपी करता है, बट कॉपी करना रॉन्ग नहीं है, आप क्या कर रहे हो और कैसे कर रहे हो वो जानना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो यहाँ हम एक नाम देने वाले हैं, let's keep it cart, okay, और let's keep it cart slice only, ठीक है। और यहाँ पे जाएगा हमारा क्रिएट स्लाइस, ठीक है। और यहाँ पे ये तीन चीज़ लेता है, जैसे कि आपको मैंने कहा था, नेम लेगा, इनिशियल स्टेट लेगा और आपका रिड्यूसर लेगा। सो नेम देते हैं यहाँ पे, name you can keep it as cart, ठीक है। इनिशियल स्टेट जो कि हमने ऊपर पे डिफाइन अभी नहीं किया है, मैं आऊँगा उस पर, और रिड्यूसर्स, ठीक है। और इसको अभी रखते हैं हम एम्प्टी यहाँ पे। अब मैं करता हूँ, मैं यहाँ पे आपको आना है और यहाँ पे मुझे कुछ कुछ चीज़ लिखना है। पहला है कार्ट, मैं एक एम्प्टी एरे कार्ट नाम से डिफाइन कर रहा हूँ। क्यों? इसलिए क्योंकि जैसे जैसे यहाँ पे यूज़र आके ऐड टू कार्ट पे हिट करेगा, एक नया you know proper एक बनेगा, एक नया डेटा बनेगा। ओके, वो डेटा इसमें जाएगा कार्ट में, ताकि मैं इस कार्ट को फिर कार्ट पेज में लूप कराऊं और जो जो यूज़र ने सिर्फ यहाँ पे ऐड किया है वो शो करे, ठीक है। इसीलिए सेकंड रहेगा मेरा product, I mean item, items, let keep it items, और ये रहेगा मेरा प्रोडक्ट डेटा। सो अब मैं डेटा को इंपोर्ट करता हूँ, ये जो डेटा है इसको पहले इंपोर्ट करता हूँ। सो इंपोर्ट, ठीक है। सो बेसिकली इस आइटम के अंदर सारा का सारा डेटा हमारा आ चुका है। एंड तीसरा रहेगा, हम बनाएंगे यहाँ पे टोटल क्वांटिटी जो कि अभी है ज़ीरो, और चौथा रहेगा टोटल प्राइस जो कि अभी है ज़ीरो, ठीक है। तो अब हमारा काम ये है कि हम हमारा जो ये आइटम है इसको हमें दिखाना है यूआई में। तो उसमें क्या करेंगे, हम जाएंगे प्रोडक्ट कार्ड में, ठीक है। एंड मैं पहले सारा क्लोज कराता हूँ।
और यहाँ पे मैं पहले इंपोर्ट करता हूँ वो स्टोर से सारा डेटा को। तो उसके लिए मैं क्या करना है, एक आता है फंक्शन यूज़ सेलेक्टर नाम का, ठीक है। So let's use selector, okay. तो मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ लिखता हूँ कॉन्स्ट आइटम्स यूज़ सेलेक्टर और यहाँ पे मैं लिखूँगा let's keep it item, okay. So यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा स्टेट डॉट, ओके। अब यहाँ पे एक इश्यू आ गया कि स्टेट डॉट क्या लिखना है मुझे ताकि मुझे सारा डेटा मिले। तो उसके लिए हमें पहले रिड्यूसर को एक्सपोर्ट करना पड़ेगा and then only we can access our state. उसके लिए हम क्या करेंगे, हम जाएंगे अपने कार्ट डॉट स्लाइस में और यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आना है, यहाँ पे लिखना है export, okay. So we write something like this, ठीक है। एंड यहाँ पे जो है काउंटर स्लाइस नहीं जाएगा, यहाँ पे जाएगा आपका ये वाला नाम, आ, ये वाला cart slice, okay. And now we are gonna import this in our store. So store में मतलब बेसिकली ऐड करेंगे हम रिड्यूसर इसके अंदर। सो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ मैं लिखता हूँ सेम चीज़ कार्ट स्लाइस और let's make it simple as cart and let's import it from here, import cart reducer. So basically मैंने यहाँ पे कार्ट रिड्यूसर के नाम से उस कार्ट स्लाइस को इंपोर्ट कर लिया है, ठीक है। कैसे इंपोर्ट किया, मैंने यहाँ पे पहले एक्सपोर्ट किया कार्ट स्लाइस को, ठीक है, एंड then यहाँ पे मैं इंपोर्ट किया। अब अगेन आपको लग रहा हो यार कि हम ये कैसे यहाँ पे लिख रहे हैं cart slice dot reducer, okay, ये कुछ है थोड़ा अजीब तरीका है, बट जैसा कि मैंने कहा था अपने पिछले वीडियो में कि आपको थोड़ा फ्लो समझना पड़ेगा, आप एक बार फ्लो समझ जाओगे तो आपको काफ़ी ईजी लगने लगेगा, ठीक है। सो या please watch that video again. And मैंने यहाँ पे बेसिकली इसको एक्सपोर्ट करके यहाँ पे इंपोर्ट किया। अब मैं क्या करूँगा, मैं डॉट कार्ट से सारा का सारा जो भी हमारा स्टोर है उसको एक्सेस कर सकता हूँ। दिखाता हूँ कैसे। मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे आइटम्स नहीं रहेगा, यहाँ पे बेसिकली स्टेट रहेगा, ठीक है। बेसिकली यूज़ सेलेक्टर क्या करता है कि आपको स्टेट प्रोवाइड करता है और आप स्टेट के अंदर जो भी डेटा है उसको आप एक्सेस कर सकते हो विद दिस एरो या फिर बेसिकली विद दिस लूप, ठीक है। सो यहाँ पे मैं लिखता हूँ क्या, स्टेट डॉट कार्ट। जैसे मैं अब ये कार्ट कहाँ से है, जैसे कि मैंने कहा था कि जो स्टोर का जो नाम दे रहे हैं ना उसके थ्रू हम एक्सेस कर सकते हैं। सो कार्ट लिख दिया, सेव करता हूँ और अब जाता हूँ अपने यूआई में, तो आप देखो हमारा यहाँ पे डेटा आ गया, यस। और अगर मैं आपको दिखाऊँ जो हमारा डेव टूल है, तो देखो यहाँ पे स्टेट के अंदर सारा का सारा डेटा आ रहा है कार्ट के अंदर, okay. Cart, items, total quantity, total price. एक और चीज़ यहाँ पे कार्ट कार्ट दोनों नाम सेम लग रहा है तो मैं थोड़ा चेंज करता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आके ना इसको करता हूँ लेट्स से कार्ट्स, ओके, और we can make it even all cart, all cart, ठीक है। और अब मैं यहाँ पे आता हूँ एंड यहाँ पे मैं कर देता हूँ ऑल cart. यहाँ पे आता हूँ और अगर अब मैं देखूँ तो अब देखो ऑल कार्ट के अंदर एक you know proper items है जिसके अंदर हमारा कार्ट आ रहा है, आइटम्स आ रहा है जहाँ पे सारा डेटा है मेरा, देन एक क्वांटिटी आ रहा है एंड देन प्राइस आ रहा है, ठीक है। सो अभी हमारा बहुत सही काम कर रही है। अब हमारा काम ये है कि हमें लूप रन करना है ताकि हम सारा डेटा यहाँ पे दिखा सकें। उसके लिए हम क्या करेंगे, so basically M B D row के बाद हम यहाँ पे आते हैं और इस सारा चीज़ को ना, ये जो हमारा कॉलम है इसको हम एक जावास्क्रिप्ट में कवर करते हैं ऐसे। एंड अब मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ क्या, आइटम्स डॉट मैप। आइटम्स क्या आ जाएगा, एक सेकेंड, स्टेट डॉट कार्ट के अंदर हम आइटम्स में स्टोर किया सारा डेटा और आइटम्स यहाँ पे एक्सेस कर पा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आते हैं, यहाँ लिखते हैं हम आइटम, ओके, और अब मैं सारा डेटा को इसके अंदर डाल दूंगा, किसको, इसको। So let's see, let's copy this, okay, cut करते हैं और इसको मैं यहाँ डालता हूँ पेस्ट, ठीक है। और ये साइज़ एम डी के जगह साइज़ को हम साइज़ फोर की जगह हम साइज़ को एम डी कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। एंड नाउ हम क्या करते हैं, हम आते हैं यहाँ पे इमेज। सो इमेज में हम क्या करेंगे, हम इसको हटाएंगे और यहाँ पे हम डालते हैं आइटम डॉट इमेज। क्या नाम था, इमेज ही था क्या, देखने दो, इमेज, यप। सो अब देखते हैं कि पहले इतना भी काम कर रहा है या नहीं। So let's go here, okay, error दिखा दिया। ओके, सो मैंने यहाँ पे आइटम को कंसोल किया है, तो अब देखो यहाँ पे क्या आ रहा है। इस आइटम के अंदर ना बेसिकली इतना सारा चीज़ है, हमें चाहिए सिर्फ ये वाला आइटम। ओके, तो क्या करेंगे हम, हम यहाँ जाएंगे state dot all cart dot items लिखेंगे। ओके, तभी हम प्रॉपर सिर्फ और सिर्फ जो हमारा प्रोडक्ट का डेटा है उसको हम एक्सेस कर पाएंगे। And now if you go here, अब देखो हमारा सारा डेटा आ गया है। Okay, and now let's add all this things as well. So हम यहाँ पे आते हैं एम डी कार्ट टेक्स्ट में, एंड ओके पहले आते हैं यहाँ टाइटल में, ठीक है, और यहाँ पे हमें की भी डाल देते हैं। So let it be item dot I D and now let's go here. So अब देखो हमारा बिल्कुल सही आ रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे होगा ऐड टू कार्ट, मैंने ऑल टू कार्ट लिख दिया है। ओके, सो अब हमारे यहाँ पे सही आ रहा है सब कुछ। ओके, सो हमारा अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, नेक्स्ट स्टेप ये है कि जैसे ही कोई ऐड टू कार्ट पे हिट करेगा तो वैसे ही हमने जो बनाया है यहाँ पे कार्ट नाम का एक एम्प्टी एरे, वहाँ पे सारा डेटा आ जाए। क्यों? ताकि वो सब डेटा हम अगेन अपने कार्ट वाले पेज पे लूप करवा के दिखा सकें। यानी जो हमारा स्ट्रक्चर था यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो रहा है, बेसिकली एक एक्शन हम देने वाले हैं जो कि हिट होगा and that will come to the reducer. और यहाँ पे जो हमने एक इनिशियल स्टेट बनाया था कार्ट नाम का, जो कि एक एम्प्टी एरे था, वहाँ पे हम डेटा को अपेंड करेंगे and that will be present in the global state and then with the use selector we can access that data. ठीक है, अब अगेन ये डायग्राम समझ आ रहा है तो मैं इसके लिए अगेन आपको वो वीडियो देखना पड़ेगा। ठीक है, सो या ऐसा ही कुछ हम करने वाले हैं एंड ये ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। लेट्स सी दैट. और आप ध्यान रखना यहाँ पे आप सीखोगे एक्चुअल में रिड्यूसर का यूज़। ठीक है, सो पहला काम ये है कि हमें एक चाहिए डिस्पैच। डिस्पैच क्या करता है? डिस्पैच बेसिकली एक्शन आपका डिस्पैच करता है। ठीक है, अब वो क्या होता है एक्शन, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ लिखते हैं पहले हम use dispatch and we will import this from react redux and हम यहाँ पे आते हैं, इसको हटाओ एंड यहाँ पे हम पहले कॉन्स्ट डिस्पैच लिखते हैं और इसको हम इनिशिएट करते हैं। ठीक है, एंड अब हम क्या करेंगे, हम इस डिस्पैच को यहाँ पे कॉपी करते हैं और हम जाते हैं अपने बटन में। यहाँ हमारा बटन है, यहाँ पे हम लोग इसको बनाते हैं ऑन क्लिक इवेंट। ठीक है, और यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, ध्यान देना, यहाँ पे यहाँ पे बेसिकली हम लिखने वाले हैं डिस्पैच। ठीक है, और डिस्पैच के अंदर हम एक एक्शन पास करेंगे and that action should be present in the reducer. ठीक है, लेकिन हमने तो बनाया नहीं है, बट फिर भी मैं यहाँ पे पास करता हूँ, उसका नाम रहेगा ऐड टू कार्ट। ठीक है, और इसके अंदर हम पास करेंगे आइटम, यानी ये सारा डेटा, सारा नहीं, एक पर्टिकुलर आइटम, यानी अगर मैं आपको दिखाऊँ यहाँ पे तो ये आइटम मतलब एक पर्टिकुलर कोई डेटा। ओके, जैसे कि सपोज़ ये हो गया या फिर ये हो गया। ठीक है, तो एक item contains one point this, then at the next time this. I hope आप लोग समझ रहे होंगे। सो अब क्या करते हैं हम, हम इस ऐड टू कार्ट को कॉपी करते हैं और आते हैं अपने स्लाइस में। स्लाइस कहाँ होता है हमारा, फीचर्स के अंदर, कार्ट स्लाइस के अंदर, और यहाँ पे अपना पहला रिड्यूसर क्रिएट कर रहे हैं। So let's go to add to cart. ठीक है, और हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, काफ़ी सिंपल है, आपको यहाँ पास करना है स्टेट और एक्शन। ठीक है, और हम क्या करेंगे, हम अब करने वाले हैं बेसिकली कि जो हमारा ये है कार्ट है, इसमें हम एक्शन पुश करने वाले हैं। ठीक है, यानी state dot cart dot push, और अब क्या होगा, एक्शन डॉट पेलोड। जैसा कि मैंने कहा था कि आ, सारा जो भी डेटा होता है वो एक्शन और पेलोड के अंदर होता है। सो हम सिंपली क्या कर रहे हैं यहाँ पे कि हमने एक सपोज़ यहाँ पे एक्शन हिट किया। ओके, सपोज़ ये वाला जो है बटन है इसको मैंने हिट किया, तो इसमें जो आइटम है, ओके, वो आइटम उठा के चुपचाप कार्ट वाला जो हमारा एरे है इसमें पुश कर दो। दैट सिंपल. अब ये देखते हैं हमारा काम कर रहा है या नहीं। So let's make it save all.
और हम यहाँ कुछ एरर आ गया, add to cart is not defined. Of course हमें यहाँ पे एक्सपोर्ट भी तो करना है। अब वो कैसे होता है भूल गया। लेट्स कॉपी, या so will just copy this, paste करता हूँ और यहाँ पे जो हमारा ऐड टू कार्ट वाला जो है इसको यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे क्या होगा, कार्ट स्लाइस, ठीक है। और इसको मुझे यहाँ पे इंपोर्ट करना है, आ, यहाँ पे, वरना ऐड टू कार्ट आ कहाँ से रहा है। सो इंपोर्ट भी तो करना पड़ेगा, import add to cart, okay. So ये हमारा इंपोर्ट भी हो गया यहाँ पे। अब कोई भी एरर नहीं आना चाहिए and let's see it is working और नॉट. सो अभी होना क्या चाहिए बेसिकली, जैसे यहाँ पे हिट करेंगे तो ये जो एम्प्टी हमारे यहाँ पे कार्ट है ना, यहाँ पे डेटा आना चाहिए। So let's see that. Suppose मैंने इस मोटो जी फाइव को हिट किया, आते हैं यहाँ पे और आप देखो यहाँ पे डेटा आ गया, okay, and this is Moto G five only. Suppose मैं क्या करता हूँ, मैं नोकिया जी ट्वेंटी को हिट करता हूँ, लेट्स गो here, और अब देखो यहाँ पे डेटा आ गया। सो अभी हमारा ये बिल्कुल सही काम कर रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा फॉल्ट है, वो ये कि सपोज़ मैंने यहाँ पे ऐड टू कार्ट फिर से हिट किया तो क्या हो रहा है यहाँ पे देखो, यहाँ पे फिर से एक और नया आइटम बन चुका है, ठीक है, जो कि सही नहीं है। क्या होना चाहिए, ये दोबारा इसी में ऐड होना चाहिए, बट हम उसको फिक्स करेंगे जब हम बेसिकली कार्ट पे अपना बनाएंगे ना, तो मैं आपको दिखाऊंगा कि वो कैसे फिक्स होता है। बट अभी आप समझ गए हो कि हाँ ठीक है, हमारा डेटा आ रहा है, ठीक है। तो हम अपना बनाते हैं cart page and then we will loop this data there. Okay, so basically shopping cart के लिए मैं आता हूँ एम डी एन बूटस्ट्रैप में और यहाँ कुछ टेम्पलेट देख रहा हूँ कौन सा पिक करूँ। सो, मुझे ये सही लग रहा है, लेट्स पिक इट। यहाँ मुझे यू नो आइटम भी मिल जाएगा, नाम डाल दूँगा, प्राइस, क्वांटिटी एंड यहाँ पे आ, क्या क्या बचा, कुछ नहीं, इसको रिमूव कर दूंगा। एंड देन यहाँ पे हमारा जो टोटल क्वांटिटी और प्राइस है वो भी यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। सो ये काइंड ऑफ सही लग रहा है और कुछ कुछ यहाँ बेकार चीज़ है वो सब मैं रिमूव भी कर दूँगा। इससे पहले इसका बैकग्राउंड जो है ना वो उसके लिए मुझे बोल रहा है कि वापस आपको सी एस एस का इंपोर्ट करना पड़ेगा। आप देखो यहाँ पे इसका सी एस एस भी है, तो मैं इस वाले बैकग्राउंड को ना कॉपी कर लेता हूँ, ये ये मुझे सही लग रहा है एक्चुअली, इसीलिए। और यहाँ पे आता हूँ और मैं जाता हूँ अपना इंडेक्स डॉट सी एस एस या फिर ऐप डॉट कहीं पे भी, यहाँ पे मैं बॉडी के अंदर ना उसको डालता हूँ। लेट्स सी कैसा दिखता है। सो ओके, तो ये सही लग रहा है, ठीक है ना, काइंड ऑफ ठीक ही है। एंड uh, अब क्या करता हूँ मैं, मैं वापस आता हूँ यहाँ पे, let's go to this one H T M L, और मैं इसको कॉपी करता हूँ यहाँ पे, इस पूरा सेक्शन को कॉपी करता हूँ And let's go to our site and यहाँ पे मैं बनाता हूँ right click new file cart page dot J S, ठीक है। और यहाँ मैं पहले आर एफ सी से अपना एक बना लेता हूँ फंक्शन और यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ इसको, ठीक है। सारा कुछ आ गया है। अब जो जो बेकार चीज़ है यहाँ पे ना उसको रिमूव करता हूँ। बेकार चीज़ क्या क्या है, आ, पहला तो ये कि आप देखो काफ़ी सारे यहाँ पे एरर आ रहा है, ठीक है ना, ये इसके कारण हो रहा है। तो पहले इसको रिमूव करता हूँ जहाँ जहाँ ये सब है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक और चीज़ है, यहाँ पे ना हर जगह क्लास है लेकिन रिएक्ट आपको क्लास नेम देता है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं लिखता हूँ कंट्रोल एच और जहाँ जहाँ क्लास है ना उसको चुपचाप क्लास नेम से चेंज कर दो, ठीक है। एंड यहाँ पे आपका रिप्लेस ऑल है, आप देखो सारा क्लास क्लास नेम से चेंज हो गया है, ठीक है। और अब देखो यहाँ पे मेरे पास तीन चार चीज़ है लेकिन हमको सिर्फ दिखाना है दो चीज़। तो मैं क्या करता हूँ, ये प्रोडक्ट रखता हूँ, शिपिंग को हटाता हूँ, शिपिंग यहाँ पे है ना, ये एल आई को हटाता हूँ, ठीक है। और टोटल अमाउंट तो है, ठीक है, ये वैट वैट जो लिखा है इसको हटाता हूँ यहाँ से, ठीक है, लेट्स कीप इट सिंपल. और यहाँ लिखता हूँ मैं टोटल क्वांटिटी, ठीक है। अभी इसको मैं करता हूँ ज़ीरो और टोटल अमाउंट मेरा रहेगा ज़ीरो, ठीक है। And let's see, so of course मैं इसको देख नहीं पाऊँगा, मुझे जाना पड़ेगा कार्ट पेज में एंड उसके लिए मुझे बनाना पड़ेगा router. So let's make that. Okay, so मैं जाता हूँ पहले ऐप डॉट जे एस में, ठीक है, और इस सारे को मैं पहले आ, कवर करता हूँ ब्राउज़र राउटर में, ठीक है। And let's keep it down. और अब क्या जाएगा इसके साथ एक दो चीज़ और आता है, एक आता है आपका राउटर, ठीक है, एंड नैव बार तो रहेगा as it is. Nav bar के नीचे हम बेसिकली लिखने वाले हैं राउट्स, एंड अब राउट्स के अंदर आपका रहेगा राउट, ठीक है। एंड राउट आपका लेता है दो चीज़, एक तो हो गया आपका एग्जैक्ट लिखते हैं हम लोग, ठीक है, और सेकंड लेगा आपका एलिमेंट, और यहाँ पे हम अपना प्रोडक्ट कार्ड को डाल देते हैं एंड ऐसे कर देते हैं। सिमिलरली हम इंपोर्ट करेंगे अपने आ, इस कार्ट पेज को भी ऐसे ही, ठीक है, यहाँ पे लिखते हैं हम कार्ट पेज, और ये इंपोर्ट नहीं हुआ, so let's import it. Okay, और यहाँ पे लिखेंगे कार्ट, ठीक है, एंड सॉरी यहाँ पे एग्जैक्ट पाथ होता है, ठीक है, एंड यहाँ पे पाथ होगा, ठीक है। सो बेसिकली हमारा क्या होगा कि जब भी स्लैश जाएगा, यानी जब भी हम होम पेज में जाएंगे तो हमारा प्रोडक्ट कार्ड का पेज दिखाएगा, एंड जैसे ही हम स्लैश कार्ट लिखेंगे तो हमारा कार्ट पेज जाएगा। देखते हैं हमारा काम कर रहा है नहीं। यहाँ पे लिखते हैं slash cart. Okay, so slash cart में जा तो रहा है बट कुछ आइटम यहाँ पे दिख नहीं रहा है। ऑलराइट, सो एज एक इशू आ गया था। इशू ये था ना, सिंस मैंने एक एस एम एल का टेम्पलेट को कॉपी किया था तो वहाँ पे जो आपका स्टाइल था ना वो ऐसे लिखा हुआ है। ओके, जैसे हम लिखते हैं okay max width equals to तीन सौ पिक्सल, लेकिन ये आपका रिएक्ट सपोर्ट नहीं करता है। रिएक्ट आपको बोलते हैं कि आप ऐसे लिखो, तो जहाँ जहाँ स्टाइल था वहाँ वहाँ मुझे ऐसे लिखना पड़ा, ठीक है। और एक और चीज़ था कि जहाँ जहाँ इमेज है वहाँ वहाँ रिएक्ट बोलता है कि ऑल टेक्स्ट कंपलसरी है, तो जैसे यहाँ पे नहीं था वो मैंने ऐड किया, और अब मैंने एक बार सेव कर दिया सारा कुछ, ठीक है। और अब जाते हैं, अब देखो यहाँ पे डेटा आने लगा, ठीक है। अगर मैं जाऊँ अपने कार्ट में तो कार्ट पेज में आ गया, आई I mean item वाले पेज में आ गया, और फिर यहाँ जाऊँगा तो कार्ट में आ गया, ठीक है। अब मुझे बेसिकली बटन में ऐड करना है ये दोनों नेविगेशन, तो मैं पहले आता हूँ हेडर में। ओके, सो यहाँ पे क्या करना है हमें, हमें यहाँ पे आना है और हियर ना we are gonna import one thing which is called link, जो कि आपका अगेन रिएक्ट डॉट डॉम से ही आता है। सो हम यहाँ पे आते हैं, यहाँ लिखते हैं लिंक, ठीक है, और इसको बंद करते हैं और इस ऑल प्रोडक्ट को यहीं पे डाल देते हैं इस लिंक के अंदर, और लिंक आपका लेता है टू, और लेट्स कीप इट स्लैश, ठीक है। देखते हैं ये हमारा काम कर। ओके, इससे इसके बाद मैं इस कार्ट वाले में भी लिंक को ऐड करता हूँ। So let's go here link and to slash cart, ठीक है, एंड लेट्स मूव इट इनसाइड दिस, ठीक है। तो अब देखते हैं हमारा काम कर रहा है नहीं, तो हम जाते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हिट करते हैं तो देखो यहाँ पे आ गया, इस कार्ट में हिट करते हैं तो यहाँ पे आ गया, तो हमारा बिल्कुल सही काम कर रहा है अभी ये। सो अब बेसिकली हमें यहाँ पे अपने you know जो भी कार्ट का आइटम है उसको लूप कराना है यहाँ पे। तो हम आते हैं अपने कार्ट वाले पेज पे और यहाँ पे देखोगे यहाँ पे दो आइटम है, तो पहले इसको एक करते हैं। सो रो के अंदर एक कॉलम यहाँ तक एंड हुआ। ओके, सो यहाँ पे हमारा एच आर है, यानी ये लाइन है, इसके बाद ये सेकंड वाला है, इसको यहाँ पे चूज़ करते हैं, इसे रिमूव करते हैं।
एंड हमारा आइटम हट चुका है। एंड अब क्या करते हैं, हम इसको जावास्क्रिप्ट के अंदर लेते हैं इस रो को। तो लेट्स गिव here, okay, और इस एच आर के अंदर तक लेते हैं इसको, ठीक है, एच आर के ऊपर तक लेते हैं इसको। And what we are gonna do is, हम लोग यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे पहले सारा डेटा निकालते हैं, ठीक है, जो हमारे स्टोर में प्रेजेंट है, क्या क्या प्रेजेंट है यहाँ पाओगे तो काफ़ी कुछ है, बट हमें चाहिए ये कार्ट, ये क्वांटिटी और ये प्राइस। क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पे क्वांटिटी भी दिखाना है, प्राइस भी दिखाना है और देन जो भी हमारे यहाँ डेटा है वो भी दिखाना है। सो हम क्या करते हैं, हम लिखते हैं यहाँ पे यूज़ सेलेक्टर, ठीक है, यहाँ लिखते हैं हम state and let's do state dot क्या था, ऑल कार्ट। अगर हम अपने स्टोर में आए ऑल कार्ट, राइट, सो हम ऑल कार्ट यहाँ पे लिख दिए, जो बाहर निकालते हैं। सो पहला तो वैल्यू हो गया कार्ट, सेकंड हो गया टोटल क्वांटिटी और थर्ड हो गया, और अब इस कार्ट को हम यहाँ से निकालते हैं और इस कार्ट के अंदर हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम कार्ट को लिखते हैं और कार्ट डॉट मैप, और अब यहाँ पे हम डालेंगे डेटा, ठीक है, and let's move all the item inside this. So ये डिव से लेके कहाँ तक, लेट मी चेक, यहाँ तक पेस्ट, ओके, और सेव करते हैं। सो, अभी देखते हैं हमारा ये रो दो बार, ओके। सो अगर हम यहाँ पे आए और यहाँ पे हम ऐड टू कार्ट करते हैं तो अब देखो यहाँ पे आ गया डेटा, राइट। फिर आते हैं और फिर ऐड टू कार्ट करते हैं तो, तो यहाँ पे आ गया डेटा, यानी ये सही काम कर रहा है, ठीक है। बस ये कि हमने यहाँ पे डेटा को डाला नहीं है। सो हम क्या करते हैं, हम आते हैं यहाँ पे और पहला काम है हमारा इसको डालना, सो डेटा डॉट इमेज, ठीक है। फिर आते हैं हम यहाँ पे और यहाँ हम डालेंगे डेटा डॉट टाइटल, एंड ये सब का नीड नहीं है, विल सी क्या करना है इसका। और क्या बच गया, और बच गया आपका, I think that's it, let's save it.
एंड या अब देखो हमारे पास सब कुछ आ रहा है यहाँ पे। लेट्स गो here, हम करते हैं सैमसंग पे क्लिक और फिर आते हैं कार्ट में। एंड इस कार्ट को मैंने बेसिकली लाइट कर दिया है, सो अभी ये सही दिख रहा है। लेट्स गो here और देखो तीन डेटा आ गए यहाँ पे। ओके, सो ये हमारा सही काम कर रहा है। और जो बेकार चीज़ें हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं, जैसे कि ये वाला आइकॉन हो गया एंड ये दोनों हो गया, ठीक है। सो लेट्स क्लीन इट. हम आते हैं यहाँ पे, ये हार्ट वाला, ओके, तो ये बटन को हम रिमूव करते हैं और ऊपर आते हैं और ये दो को भी रिमूव करते हैं। अब सही दिखना चाहिए। सो या अब सही आ रहा है, ठीक है। और एक और चीज़ है, यहाँ पे भी हमें ये दो प्राइस भी डायनेमिकली लाना है, तो हम यहाँ पे आते हैं, टोटल क्या बोलेंगे इसको हम लोग, समरी के अंदर टोटल क्वांटिटी, ओके, तो ये हमारा जाएगा टोटल क्वांटिटी और इसके ऊपर क्या है, टोटल प्राइस है। इसको कॉपी किया और यहाँ पे आते हैं टोटल अमाउंट में डाल देते हैं हम ये वाला प्राइस, ठीक है। सेव करते हैं। ऑफकोर्स अभी भी ज़ीरो आएगा बट ये अब डायनेमिकली आ रहा है। और एक और चीज़ मुझे यहाँ पे करना है, वो ये कि जैसे जैसे हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं डेटा, यहाँ पे भी हमारा वो आइटम इंक्रीज़ हो, ठीक है। तो सब हम अब करने वाले हैं, ठीक है। सो अब जो हमारा काम है वो ये है कि सपोज़ अगर you know user add to cart पे हिट करता है तो क्या होना चाहिए कि यहाँ पे आइटम ऐड होना चाहिए, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ उसका जो भी आपका क्वांटिटी है वो यहाँ पे हो अपडेट, साथ ही उसका जो अमाउंट है वो भी यहाँ पे अपडेट होना चाहिए। बट उससे पहले एक इश्यू है जो कि हमने फिक्स नहीं किया था। सपोज़ मैं इस शाओमी पे फिर से हिट करता हूँ तो अब देखो यहाँ पे सेम ही आइटम दो बार आ गया, ठीक है, जो कि हमें नहीं चाहिए। होना क्या चाहिए था, यहाँ पे एक की जगह दो हो जाना चाहिए था, instead of adding a new row all together. So इसको पहले हम लोग फिक्स करते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम आते हैं अपने कोड में एंड यहाँ जो हमने स्लाइस बनाया था ऐड टू कार्ट का, यहाँ पे हम एक कंडीशन रखने वाले हैं, ठीक है। लेट मी एक्सप्लेन यू. क्या करते हैं, लेट फाइंड लिखते हैं सपोज, और यहाँ पे हम लिखते हैं state dot cart dot find index, और यहाँ पे हम बनाते हैं एक एरो फंक्शन, ठीक है। और यहाँ पे रहेगा item dot I D equal to equal to action dot sorry action dot payload dot I D, ठीक है। And let's make it triple equal to. So basically यहाँ पे क्या हो रहा है, ओके uh, मैं आपको समझाता हूँ, पहले मैं एक बार लिख लूँ। And let's make it if find is greater than equal to zero, okay, तो क्या होना चाहिए, तो हमारा स्टेट डॉट कार्ट और यहाँ पे फाइंड यानी दैट इंडेक्स नंबर और quantity plus equal to one, ये तो हो गया। और एल्स अगर ये नहीं होता है तो ये हो जाओ। समझने से क्या मतलब है, बेसिकली हो क्या रहा है कि आ, ये जो हमारा है ना फाइंड इंडेक्स, ये आपको हर आइटम का इंडेक्स नंबर देगा, ठीक है। तो अगर जो इंडेक्स नंबर है कोई भी आइटम का, अगर वो इक्वल हो रहा है उस इंडेक्स नंबर या बेसिकली वो आईडी जो कि यूज़र ने हिट किया है, ओके। जैसे कि हम यहाँ पे आते हैं, अगर बेसिकली सपोज अगर मैंने यहाँ नोकिया जी ट्वेंटी पे हिट किया, ओके, ऐड टू कार्ट, तो इसका जो आईडी है, यानी मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ अगर ये वाला, इसका जो आईडी है ये इक्वल होगा हमारा जो सारा आइटम का लूप चल रहा है उसमें जो आईडी है उसके, अगर वो इक्वल हुआ यानी हमारा जो इंडेक्स होगा ना, जो भी हमारा ये है, ये बेसिकली रिटर्न करता है आपको वन या फिर ज़ीरो, सो ग्रेटर देन ज़ीरो हो जाएगा वो, ओके, यानी ये ट्रू हो जाएगा। तो इसका मतलब हुआ कि आप क्या करो, आप क्वान्टिटी को सिर्फ इंक्रीज़ कर दो, यानी वो आइटम सेम ही है, ठीक है। लेकिन अगर ये नहीं होता है तो आप एक नया आइटम को ऐड कर दो, ठीक है। मैं मैं एक बार आपको दिखाता हूँ करके और फिर से मैं एक बार रिपीट कर दूँगा। सो हम यहाँ पे आते हैं और ऐड टू कार्ट पे हिट करते हैं, ठीक है। ऐड टू कार्ट किया, ठीक है। अभी क्या हुआ कि अभी हमारा एल्स अब क्या करते हैं, मैं, मैं यहाँ पे फिर से हिट करता हूँ, तो जैसे यहाँ पे हिट करूँगा क्या होगा बेसिकली, यहाँ पे आप आना, ठीक है, जो हमारा कार्ट में जो आईडी है थ्री, वो इक्वल हो जाएगा हमारा ये वाले आईडी के थ्री। इसका मतलब ये दोनों सेम हो गया है। तो आप क्या करो, आप सिर्फ क्वांटिटी का वैल्यू इंक्रीज़ करो, यानी इसका वैल्यू आप वन से टू कर दो, दैट्स इट. सो अगर अब हम यहाँ पे आते हैं तो आप देखो यहाँ पे नया आइटम नहीं आया है, ठीक है, बट आई होप इसका वैल्यू इंक्रीज़ हो गया होगा। Let me see in the Redux, यहाँ पे आते हैं एंड यहाँ पे ये आप देखो इसका वैल्यू टू हो गया यहाँ पे, ठीक है। अगर हम फिर से आते हैं यहाँ पे फिर से हिट करते हैं इसको, तो आप देखोगे इसका वैल्यू थ्री हो जाना चाहिए, या थ्री हो गया, ठीक है। लेकिन अगर हमको एक नया आइटम को अगर हिट करते हैं तो वो एक न्यू आइटम के तरह ऐड हो जाएगा। देखो यहाँ पे ऐड हो गया, ठीक है। सो हमारे लॉजिक बिल्कुल सही काम कर रहा है। आ, बस एक चीज़ ऐड करना है कि जो क्वान्टिटी है ना, इसका वैल्यू यहाँ पे डिक्रीज़ या इंक्रीज़ हो नहीं रहा है, तो हमने एक्चुअली उसको भी डाला नहीं है वैल्यू में। So let's go here, let's go to our cart page, और यहाँ पे हमारा जो इनपुट है ना, यहाँ पे देखो वैल्यू हार्ड कोडेड है। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए था basically data, I guess data ही हम ले रहे हैं ना, हाँ data. So data dot quantity, And now I think it should come here. देखो यहाँ पे आ गया थ्री। Let me check again. अगर हम आते हैं वापस से अपने ऑल प्रोडक्ट में, let's increase it, cart page में आते हैं, अब देखो यहाँ पे फोर जाना चाहिए। हाँ, तो ये हमारा बिल्कुल सही काम कर रहा है, ठीक है। अब हमारा जो नेक्स्ट काम है वो ये है कि हमें टोटल वैल्यू चाहिए, ठीक है, मतलब टोटल प्राइस चाहिए बेसिकली। सपोज़ यहाँ पे चार क्वान्टिटी है तो चार का वैल्यू आना चाहिए। उसके बाद हमें यहाँ पे टोटल अमाउंट चाहिए और, और टोटल आइटम्स कितना एडेड है वो चाहिए। सो, अभी थोड़ा लॉजिकल पार्ट आने वाला है, सो प्लीज़ ध्यान देना। ऑलराइट गाइस, सो टाइम को सेव करने के लिए मैंने ऑलरेडी एक फंक्शन यहाँ बना दिया है, बेसिकली एक रिड्यूसर यहाँ बना दिया है जहाँ हम you know total price, total quantity सारा कुछ हम यहाँ बेसिकली कार्ट का कैलकुलेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं आपको एक बार जल्दी से समझा देता हूँ ताकि हम टाइम को ज़्यादा वेस्ट ना करें। सो बेसिकली काफ़ी ईजी है, ज़्यादा आपको दिमाग यहाँ पर लगाना नहीं है। एंड अगर आपको समझ आ भी नहीं रहा है तो भी कोई इशू नहीं है, आप चुपचाप ये फंक्शन मेरे you know code से कॉपी भी कर सकते हो। सो बेसिकली कार्ट पेज का कैलकुलेशन करने का काफ़ी सारे वेज है, आपको ऑनलाइन काफ़ी सारे you know code मिल जाएंगे, बट मैं बेसिकली ये वाला यूज़ कर रहा हूँ। So it's totally up to you कि आपको कौन सा यूज़ करना है। सो उसके बाद देख लेते हैं। बेसिकली मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर रिड्यूस फंक्शन का हेल्प ले रहा हूँ। रिड्यूस बेसिकली क्या करता है आपका, आ, क्या करता है रिड्यूस ना कि वो हमेशा सेकंड वाले वैल्यू को फर्स्ट वाले से ऐड करता रहता है, और जब आपका फर्स्ट वाला वैल्यू होता है उसमें सारा कुछ टोटल डेटा आपका रहता है, ठीक है। आप इसको ऑनलाइन एक बार देखना, या फिर मैंने बेसिकली एक वीडियो भी बनाया हुआ है इसके ऊपर, आप वो देख लेना। तो यहाँ पे हो क्या रहा है, हम बेसिकली टोटल क्वांटिटी और टोटल प्राइस को बाहर निकाल रहे हैं फ्रॉम this cart, ठीक है। एंड ये जो कार्ट है ना, ये कार्ट आपका है वही वाला कार्ट जो कि यूज़र ऐड टू कार्ट कर रहा है, ओके। यहाँ बेसिकली लूप चलेगा, ठीक है। तो पहला बार में suppose cart total, okay, so इसके अंदर क्या है, तो इसके अंदर अगर आपको देखना है क्या है, मैं एक बार दिखा भी देता हूँ ताकि आप लोग को दिक्कत ना हो। ओके, सो मैं इसको आपको दिखा नहीं पाऊँगा अभी क्योंकि इसके लिए मुझे Redux, इसके मुझे कॉल करना पड़ेगा उधर, ठीक है। मैं आपको पहले समझाता हूँ फिर आपको मैं दिखा भी दूंगा एक बार। तो बेसिकली हो क्या रहा है कि इस कार्ट टोटल में आपका ये दोनों वैल्यू स्टोर्ड है, ठीक है। एंड इसका जो इनिशियल वैल्यू है ये है आपका ज़ीरो ज़ीरो, ऑल राइट। एंड ये जो कार्ट आइटम है यहाँ आपका लूप चल रहा है और पहला आइटम है, लेट सपोज कि यहाँ पे फर्स्ट आइटम है, ठीक है। तो उसमें से हम लोग प्राइस और क्वांटिटी को बाहर निकाल रहे हैं, ठीक है। और फिर क्या कर रहे हैं हम लोग, हम लोग एक वेरिएबल ले रहे हैं आइटम टोटल नाम का, और उसमें हम लोग प्राइस इंटू क्वांटिटी कर दे रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे पाँच सौ इंटू वन, ओके, चार सौ इंटू वन, बारी बारी से। एंड क्या हो रहा है उसके बाद, उसके बाद इसका जो भी डेटा आ रहा है वो जो कार्ट टोटल के अंदर जो हमारा टोटल क्वांटिटी है और प्राइस है इसमें हम लोग अपेंड कर दे रहे हैं बेसिकली। आप यहाँ पे देखो जो हमारा प्राइस है वो हमने इसमें ऐड कर दिया और जो क्वांटिटी है वो हमने यहाँ पे ऐड कर दिया। एंड फाइनली हम लोग रिटर्न कर रहे हैं कार्ट टोटल, यानी ये दोनों का वैल्यू, ठीक है। तो अभी हमारे पास ये दोनों में एग्जैक्ट डेटा आ चुका है, लेकिन हमने इसको अभी तक स्टेट में यानी इसमें पुश नहीं किया है। सो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम आएंगे नीचे यहाँ पे और स्टेट डॉट टोटल प्राइस और स्टेट डॉट टोटल क्वान्टिटी में ये दोनों का वैल्यू जो कि अब इसमें अपडेटेड वैल्यू है इसको हम यहाँ पे डाल देंगे। और ये टू फिक्स आपका बेसिकली दो डेसिमल से आगे आपका नहीं लेगा, इसीलिए ये चीज़ यहाँ पे एडेड है, ठीक है। I hope आप लोग समझ गए होंगे। मैं आपको एक बार इसका फंक्शनलिटी भी यूआई में दिखा दूंगा। एंड हाँ, यहाँ पे हमने एक्शन यूज़ नहीं किया है क्योंकि यहाँ पे हमें यूज़र से अभी कुछ भी नहीं चाहिए, हमारे पास ऑलरेडी कार्ट है, हम लोग सिर्फ उसी से यहाँ पे डील कर रहे हैं, इसीलिए आपको यहाँ पे एक्शन नीडेड नहीं है। ऑलराइट, अब हम क्या करते हैं, हम इसको पहले तो एक्सपोर्ट करते हैं। तो आपको यहाँ आना है, यहाँ इसको एक्सपोर्ट कर दीजिए एंड इसको फिर आपको इंपोर्ट करना है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये ऑलरेडी इंपोर्ट मैंने किया हुआ है, ठीक है। और अब आपको इसको रीड करना है। तो रीड करने के लिए मैं करूँगा, आपके पास दो ऑप्शन है, चाहे तो आपको यहाँ पे डिस्पैच चाहिए, ठीक है, यूज़ डिस्पैच। पहले हम लिखते हैं const dispatch equal to use dispatch, alright. और यहाँ पे अब क्या होगा, डिस्पैच के अंदर हम डाल देंगे गेट कार्ट टोटल फंक्शन, ऑलराइट। और अब आपको सब डेटा दिखेगा यहाँ पे। Let me show you. So हमने सपोज यहाँ पे ऐड टू कार्ट किया, ऐड टू कार्ट किया, यहाँ पे आते हैं तो देखो यहाँ पे सब कुछ आ रहा है। जैसे हमने कार्ट टोटल दिखाया था आपको, यहाँ पे प्राइस है और यहाँ पे क्वांटिटी है। ये हर लूप में, मतलब हर आइटम का यहाँ पे अलग-अलग स्टोर्ड है। और जो हमारा हमने यहाँ पे जो किया था, आ, क्या बोलते हैं, प्राइस और क्वांटिटी, ये दोनों का वैल्यू भी यहाँ पे आपको दिख रहा है। सो बेसिकली ऐसा ही कुछ है। और अब देखते हैं कि ये हमारा काम कर रहे हैं। सो काम तो हो ही रहा है। जैसे कि सपोज़ मैंने एप्पल को भी यहाँ पे ऐड कर दिया और दो फ़ोन ऐड किया हुआ है, ठीक है। सो लेट्स गो here. तो अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, 500 और 400, ठीक है, लेकिन आई गेस वैल्यू डिफरेंस है। ओके, सो 500, 400 और 4000 तीनों का सम आपका हो गया इतना और क्वांटिटी आपका हो गया इतना, 3। अब let me add one more apple. Okay, मैं यहाँ आता हूँ और फिर से मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया। तो अब क्या होगा, अब यहाँ पे हो गया 2, ठीक है, यानी चार हज़ार इंटू दो आठ हज़ार। तो अब देखो यहाँ पे 8900 हो गया और आपका क्वांटिटी 4 हो गया, यानी हमारा फंक्शनैलिटी बिल्कुल सही काम कर रहा है अभी।
अब जल्दी से मैं एक और चीज़ यहाँ पे ऐड करता हूँ। जैसे कि यहाँ पे हमारे पास ती, तीन आइटम है, जैसे कि यहाँ पे हमारे पास तीन आइटम है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ दो ही दिखा रहा है, तो इसको मैं थोड़ा ऐड करता हूँ और यहाँ पे ना इस कार्ट के अंदर भी हम वैल्यू को अपडेट करेंगे। सो लेट्स सी दैट. उससे पहले गाइस एक और चीज़, बेसिकली मैंने तो यहाँ पे सिर्फ ऐसे कॉल कर दिया, ठीक है, लेकिन ये सही वे नहीं है, क्योंकि जब भी कुछ भी चेंज होगा ये हर बार ही कॉल होगा। तो हमें बेसिकली इसको यूज़ इफेक्ट के अंदर लिखना है ताकि हम सिर्फ एक पर्टिकुलर कंडीशन में ही इसको कॉल कर सकें, ठीक है। सो मैं इसको यहाँ रिमूव करता हूँ ऐसे, और आपको इसको उठा के ना यहाँ पे डाल देना है और यहाँ पे आप डाल दो कार्ट, दैट्स इट. अब हमारा सही काम करेगा, ठीक है। सो हम क्या करते हैं, हम आते हैं यहाँ पे और हम आते हैं कार्ट पेज में, और जहाँ पे हमारा यहाँ पे टू लिखा हुआ है ना, कुछ नहीं करना है आपको, यहाँ पे आपको टोटल क्वांटिटी डाल देना है, दैट्स इट. और सिमिलरली अगर आप नैव बार में आओगे तो यहाँ पे भी मैं क्या करता हूँ ना, इसके अंदर यहाँ पे मैं डालूँगा टोटल क्वांटिटी, लेकिन ये हमने अभी तक इंपोर्ट नहीं किया है, so I import it from here. कैसे करेंगे? वेरी सिंपल, यूज़ सेटर के हेल्प से। सो कॉन्स्ट, यहाँ पे मैं सिर्फ निकालूंगा स्टेट से ऑल कार्ट, ओके यहाँ पे तो ऑल कार्ट होगा, लेकिन यहाँ मैं निकालूंगा सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटी, क्योंकि मुझे उसी का नीड है। मैं चाहूँ तो मैं यहाँ पे यू नो प्राइस और सब कुछ यहाँ पे निकाल सकता हूँ, क्योंकि अब हमारे पास सब कुछ ग्लोबली मौजूद है, ठीक है। And now let's do save all, okay, and now let's see हमारा काम कर रहा है नहीं, ओके तो आ गया यहाँ पे चार, ठीक है। Let's me let's refresh the page. अब मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ एक मोटो जी फाइव और एक मैं ऐड करता हूँ शाओमी, ठीक है, दो मैंने ऐड किया, ओके। तो अब देखो यहाँ पे एक इशू आ रहा है, अभी यहाँ पे सही है, ओके, मतलब दो आ रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे दो आ रहा है, लेकिन आप एक चीज़ देखो, मैं अगर यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ ना सैमसंग, तो यहाँ पे ये अपडेट नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? सो उसके लिए आपको बेसिकली यहाँ पे आना है नैव बार में, ठीक है, और मैं ये चाहता हूँ कि जैसे जैसे यहाँ पे आइटम हमारा इंक्रीज़ हो, जैसे जैसे हमने यहाँ पे हिट किया, हमारा नैव बार भी अपडेट हो, यानी जो हमने यहाँ पे ये क्वान्टिटी पास किया ये भी अपडेट हो। वो कैसे होगा? वो होगा यूज़ इफेक्ट के हेल्प से। मैं आपको दिखाता हूँ। बेसिकली हमने यहाँ पे डिस्पैच एक पास कर दिया है, और अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ लिखते हैं यूज़ इफेक्ट, ठीक है, and let me remove all this. और मुझे बेसिकली चाहिए गेट का टोटल जो हमारे पास ऑलरेडी आ रहा है यहाँ पे, ये मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है, and this will be inside dispatch. और यहाँ पे मुझे चाहिए वो चीज़ जो कि अपडेट होगा ऑन हिटिंग दिस. क्या हो रहा है हमारा अपडेट? हमारा हो रहा है अपडेट यहाँ पे ये कार्ट, ओके, जैसे जैसे यहाँ पे यूज़र हिट कर रहा है ये हमारा कार्ट अपडेट हो रहा है, तो यहाँ मुझे कार्ट चाहिए, सो दैट जब भी हमारा कार्ट चेंज हो, ये वाला फंक्शन हमारा रन हो, एंड देन हम लोग का ये क्वान्टिटी इंक्रीज हो। लेकिन मुझे यहाँ पे कार्ट भी इंपोर्ट करना पड़ेगा, to have this cart here. Okay, so I guess अब सही है। एंड uh, एक एरर है, use effect is not defined, fine, let me include it. Alright, so अब एक बार देखते हैं, रिफ्रेश करते हैं और हमने ऐड टू कार्ट किया। अब देखो यहाँ पे आ गया वन, ऐड टू कार्ट किया टू, थ्री, ओके। और फिर यहाँ पे जाएंगे तो अब देखो यहाँ पे हमारा जो भी आइटम है वो तो आ ही रहा है, एंड जो भी हमारा प्राइस है वो भी आ रहा है, एंड प्लस यहाँ पे भी तीन आइटम आ रहा है। अब अगेन यहाँ पे मर्ज़ी आपकी कि आपको यहाँ पे तीन दिखाना है या फिर दो दिखाना है, यानी यहाँ पे एक्चुअली में आइटम तो दो है बट अमाउंट यहाँ पे तीन है, ठीक है। तो let's show only the items, जैसे यहाँ पे दो आइटम है तो सिर्फ आइटम यहाँ पे दिखाएंगे, वो ज़्यादा सेंस बनाता है, ठीक है। So let's see that. So basically इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हम देखेंगे कि हमारा एरे में कितना आइटम है। ओके, जैसे कि अगर हम यहाँ पे आएँ तो आप देखो यहाँ पे एरे में दो है, ठीक है। तो मुझे बस इसका वैल्यू चाहिए कि हाँ, मतलब कि हाँ इसमें दो आइटम है तो फिर दो दिखाओ। So let's go back here और आपको आना है कार्ट पेज में, एंड यहाँ जो मैं लिखा था टोटल क्वान्टिटी, यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ लिखते हैं cart dot length I guess. अब देखते हैं हमारा काम कर रहा है कि नहीं, तो अब सही हो रहा है, ठीक है। Let's check again. तो हम जाते हैं ऑल आइटम्स में, एक दो तीन, और यहाँ पे दो बार इसको ऐड कर दिया। तो अब देखो यहाँ पे आइटम हमारा तीन है और जो हमारा अमाउंट है टोटल वो पाँच है, ठीक है। दो यहाँ, दो यहाँ और फिर यहाँ। अब हमारा यहाँ पे सब कुछ सही काम कर रहा है, ठीक है। अब इसमें हम दो चीज़ और ऐड करते हैं, दो क्या तीन चीज़ बेसिकली। एक हमारा ये प्लस पे इंक्रीमेंट होना चाहिए, माइनस पे वैल्यू डिक्रीज़, और ये रिमूव भी होना चाहिए, ठीक है। एंड अलॉन्ग विद that इसका भी आइटम यहाँ पे अपडेट हो। सो पहले हम रिमूव देखते हैं। ऑलराइट, सो हम आगे अपने स्लाइस वाले पेज में, एंड यहाँ पे हम एक और बनाते हैं अपना एक्शन। सो इसके नीचे बनाते हैं, okay, and let's keep it remove item. Alright, और यहाँ पे हम डालने वाले स्टेट कॉमा एक्शन, ठीक है। और ये काफ़ी इजी है बेसिकली। क्या करना है आपको, आपको रिटर्न करना है, नॉट रिटर्न, आपको अपना स्टेट को अपडेट करना है। So state dot cart equal state dot cart dot filter, ठीक है। और जैसे हमारा जो आइटम है, item dot I D is not equal to equal to हमारा हो जाएगा action dot payload dot I D, ठीक है। जैसे ये हमारा इक्वल नहीं होगा, आपका सिर्फ वही दिखाएगा जो कि आपका आईडी से इक्विवेलेंट है। सो इसके लिए हम लोग ऐसा ही कुछ लिखते हैं for removing any item from anywhere I guess.
सो अब हम बनाते हैं ये वाला रिमूव आइटम। सो पहले इसको कॉपी किया, यहाँ पे डाला, ठीक है। अब आपको फ्लो समझ में आना चाहिए। हम लोग एक यहाँ पहले वो करते हैं, एक हम लोग एक्शन यहाँ पे बनाते हैं एंड then उसको हम यहाँ पे एक्सपोर्ट करते हैं एंड फिर हम लोग जाते हैं जहाँ पे भी आपको वो चाहिए। यहाँ चाहिए तो यहाँ मैं इसको कॉमा दे के इम्पोर्ट किया and then we will call it, ठीक है। तो हम लोग डिस्पैच के उसको कॉल करते हैं। सो अब इसको कहाँ लगाना है, इसको लगाना है मुझे डिलीट वाले आइकॉन में। सो I guess trash icon तो यही दिख रहा है, ठीक है। सो ये बटन में हम इसको लगा देते हैं। सो लेट्स ऑन क्लिक डिस्पैच और यहाँ पे रिमूव आइटम, और यहाँ हम पास करेंगे एक्शन, सॉरी नॉट एक्शन, क्या था, डेटा था ना, भूल जाता हूँ यार, डेटा डॉट आई डी, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे since data dot I D pass कर दिया सीधे, तो मुझे यहाँ पे आई डी लिखने का नीड नहीं है। Alright, and let's do save all and let's see हमारा काम कर रहा है नहीं। सो यहाँ पे आते हैं, let's go to all item, add किया, ऐड किया, ठीक है, और लेट मी रिमूव दिस. तो देखो ये हमारा सही काम कर रहा है। फिर रिमूव किया, ये हट गया। Alright, let's check once again and आप देखो साथ ही साथ वैल्यू भी हमारा अपडेट हो रहा है, ठीक है। जैसे सपोज अभी यहाँ पे 500, 600 है, 1100 और दो आइटम है, हमने यहाँ पे रिमूव किया तो अब देखो सिर्फ 600 और एक आइटम बच गया है। अब हमारा एक और काम रह गया, हमें ये प्लस और माइनस को ऐड करना है, functionality I mean. So let's see that. तो हम आते हैं अपने कार्ट स्लाइस में और यहाँ पे हम बनाते हैं एक्शन। तो एक एक्शन रहेगा हमारा इंक्रीज, ऑलराइट, यहाँ पे स्टेट दे दो, एक्शन दे दो। अब आई होप आप लोग थोड़ा बहुत you know याद हो रहा होगा कि होता कैसे। और फिर यहाँ आके हम लिखते हैं बेसिकली स्टेट डॉट कार्ट। क्यों लिखते हैं? क्योंकि हमें जो भी अपडेट करना है ना वो हमारे स्टेट में ही you know update करना है, इसीलिए ये लिख के और फिर यहाँ पे हम लिखेंगे अपना logic state dot cart sorry dot map, alright. और यहाँ पे हम निकालते हैं बाहर आइटम को और यहाँ पे हमें बेसिकली फाइंड करना है हम्म, वही अगेन that आईडी। सो हम क्या करते हैं, item dot I D is equal to equal to और एक्शन डॉट पेलोड। अगर वो इक्विवेलेंट है इसके तो आप क्या करो, आप हमारा क्वांटिटी को इंक्रीज़ कर दो। अब यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा स्प्रेड ऑपरेटर। सो हम बेसिकली जो ऑलरेडी मौजूद है वो तो रहेगा ही, बट इसमें से क्या करो तुम क्वांटिटी को इंक्रीज़ कर दो। So item dot quantity plus one, ऑलराइट, आई होप आप लोगों को स्प्रेड ऑपरेटर पता होगा, अगर नहीं तो एक बार प्लीज़ आप देख लेना ऑनलाइन। एंड फिर अगर ये नहीं हो रहा है तो एक नया आइटम है, then please just return that item. And let me make the same for decrease also. So मैं इसी को कॉपी करता हूँ यहाँ पे और सिर्फ यहाँ पे डिक्रीज़ लिखता हूँ, बाकी सब इसका सेम ही रहेगा। एंड यहाँ पे आपका हो जाएगा माइनस, ठीक है। अब क्या है, हमें इसको कॉपी करना है, यहाँ डालना है, फिर इसको कॉपी करना है, यहाँ डालना है, ठीक है। एक्शन को हमने एक्सपोर्ट कर दिया। अब हम जहाँ जहाँ हमें यूज़ है, कार्ट पेज में हमें यूज़ है इसका, इसको इंपोर्ट करते हैं यहाँ पे, ठीक है। And now let's add this. So increase वाला पहले उठाते हैं और let's go down. Okay, so ये हमारा स्टेप अप वाला, तो यहाँ पे आते हैं और इस ऑन क्लिक को हटाते हैं जो कि ऑलरेडी कुछ कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे हम अपना इंक्रीज वाला जो है, ओ सॉरी, यहाँ पे हम लिखेंगे इसको डिस्पैच की हेल्प से। ऑलराइट, और यहाँ आपको पास करना है डेटा डॉट आई डी, ठीक है। सेव कर दिया और हम सेम चीज़ कुछ यहाँ एरर दिखा रहा है। ओके, विल चेक दैट. पहले इसको हम कॉपी करके डालते हैं डिक्रीज़ वाला में, यहाँ पे भी। एंड ऑफ कोर्स हम लोग यहाँ से कुछ लोकल होस्ट या फिर डेटाबेस में होल्ड नहीं कर रहे हैं, इसीलिए हमारा ऑन रिफ्रेश सारा कुछ उड़ जा रहा है। तो हम यहाँ ऐड टू कार्ट किए, यहाँ पे आते हैं and let me increase the quantity, plus किया हमने। ओके, सो ये काम नहीं कर रहा है। सो लेट्स सी क्या दिक्कत हो गया। चलिए क्या है कि यहाँ पे ना जो हमारा ऑन क्लिक था वो स्मॉल में था, ऐसे था, तो इसको मैंने यहाँ पे फिक्स कर दिया है और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे ऑन चेंज में इसको नल डाल दिया है, ठीक है। एंड अब हम इसको सेव करते हैं क्योंकि इनपुट फील्ड आपका ऑन चेंज भी मांगता है अगर आप वैल्यू यहाँ पे दे रहे हो तो। सो इसको मैंने यहाँ पे नल कर दिया एंड देन हमारे यहाँ पे डिक्रीज़ एंड यहाँ पे इंक्रीज़ वाला एडेड है। And now let's go and check, हमने यहाँ पे ऐड किया, ऐड किया, यहाँ पे गए कार्ट में। सो अब देखो यहाँ पे आ गया हमारा दो आइटम, हमने यहाँ पे प्लस किया। आप देखो ये यहाँ पे हो गया इंक्रीज़ और यहाँ पे भी हमारा इंक्रीज़ हो रहा है। फिर प्लस किया तीन चार ऐसे, फिर हम यहाँ पे आते हैं प्लस किया and then we can decrease also. And आप देखो जैसे जैसे यहाँ पे वैल्यूज चेंज हो रहे हैं, यहाँ पे यहाँ पे हर जगह वैल्यू ऑटोमेटिकली चेंज हो रहा है, ठीक है। सो बेसिकली हमने जो भी एक बेसिक कार्ट फंक्शनलिटी होता है, ऐड टू कार्ट हो गया या आपका जो भी कार्ट पेज हो गया, वो सारा हमने यहाँ पे देख लिया विद हेल्प ऑफ रिडक्स। यहाँ पे एक दो चीज़ आप और ऐड कर सकते हो, जैसे कि आप, आप यहाँ पे एक रखोगे फेवरेट का सेक्शन, जहाँ पे अगर यूज़र हिट करता है तो यहाँ एक नया पेज बन जाएगा विथ ऑल दोज आइटम्स जो कि यूज़र ने फेवरेट में किया है, ठीक है। एंड और भी आप यहाँ पे अपने अपने हिसाब से कुछ पिन वाला फीचर या और भी चीज़ें आप ऐड कर सकते हो।
एक और चीज़ मैं आपको बोलूँगा कि जैसे मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पर सिर्फ एक ही स्लाइस में सारा कुछ फीचर यहाँ पे डाल दिया है, बट आप चाहो तो आप इसको अलग-अलग स्लाइसेस में बांट सकते हो। जैसे कि एक हो गया हमारा you know product वाला स्लाइस, एक हो गया हमारा कार्ट पे वाला स्लाइस, ठीक है। सो इसका काफ़ी सारा वेज है। बेसिकली आप अगर बड़ा you know product बनाओगे तो वहाँ पे आप सीखोगे कि हम कैसे ये चीज़ करते हैं। बट आई होप गाइस आप लोग को अब थोड़ा फ्लो समझ आ गया होगा पूरा Redux Toolkit का कि कैसे काम होता है। सो yeah guys, that's all for this video. अगर आपको मेरा एफर्ट और मेरा वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही videos regarding coding, regarding front end development लाता रहूँगा। So thank you for watching guys, see you next time, take care.